कॉलेज अलॉट होने के बाद क्या-क्या आपको सावधानी रखना है और आगे के, आगे का क्या-क्या प्रोसेस रहेगा उसके बारे में ध्यान से सुनिए कि सबसे पहले हमको अगर सीट मिल गया है तो क्या करना है, जो कंफर्म कर लिए हैं उनको क्या करना है और जो कंफर्म नहीं किए हैं उनको क्या करना है। तो पूरी जानकारी मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा और उसके हिसाब से आप अपना डिसीजन लीजिएगा। तो सबसे पहले तो आपको IGKV के साइट में जाके आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ एडमिशन पे जाना है। एडमिशन में जाने के बाद आपको यूजी में जाना है। यूजी में जा कर के यहाँ काउंसलिंग का प्रोसेस यहाँ पीएटी बीएससी एग्रीकल्चर ऑनर्स यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो आपको यहाँ से आपको फिर लॉगिन कर लेना है। लॉगिन यहाँ आईडी पासवर्ड डाल के आपको अपना लॉगिन कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ लॉगिन कर लिया। लॉगिन करने के बाद आपके नंबर पे ओटीपी आएगा, तो ओटीपी पे जो नंबर आएगा उसको यहाँ, अब यहाँ ओटीपी का मैं अपना नंबर डाल दिया, फिर उसके बाद मेरे को वेरीफाई करना है। वेरीफाई करते ही यहाँ पास मेरे पास ये देखिए बहुत सारा ऑप्शन आया है। तो इस ऑप्शन में मुझे क्या करना है, तो ये, ये तो अपने काम का नहीं है अभी। Print application form, seat confirmation, यदि आप चाहते हो जिस कॉलेज में चाहते हो वहाँ आपको सीट मिला तो आप सीट कंफर्म कर सकते हो, और फिर उसके बाद सीट कंफर्म करते ही आपको प्रिंट मिलेगा, उस प्रिंट को लेके आपको DVC के लिए IGKV जाना है। यदि आप अगले चरण के काउंसलिंग में भाग लेना चाहते हो तो आपको सीधा नीचे आना है और application for spot and conversion counselling यहाँ आपको क्लिक करना है। इसके अलावा यदि आप यहाँ क्लिक करते हो सीट कैंसिलेशन विड्रॉल करके, तो विदाउट, ये देखो यहाँ एक नोटिफिकेशन आ रहा है, यहाँ ये लिखा है you had not paid fees. जब तक आप फीस पे नहीं करते तब तक ये बीच का ये दो ऑप्शन दिख रहा है, admission fee payment and fees float apply, ये आपसे ओपन नहीं होगा। देखो DVC कराओगे, DVC कराओगे तो ये थर्ड नंबर का ऑप्शन ओपन होगा, है ना, और DVC करा लेने के बाद ही सीट कैंसिलेशन एंड विड्रॉल का ऑप्शन ओपन होगा। और आपको बिना DVC कराए अगले चरण के काउंसलिंग में भाग लेना है, स्पॉट काउंसलिंग जिसे कन्वर्जन काउंसलिंग भी कहा जाता है, तब आपको यहाँ क्लिक करना है। तो जैसे मैं अगले काउंसलिंग में भाग लेना चाहता हूं तो मैं ये लास्ट में क्लिक कर दिया, और जैसे कि मैं पहले से यहाँ मैं कन्वर्जन काउंसलिंग करा चुका हूं तो ये मैसेज मेरे में आ गया, मॉपअप और कन्वर्जन चरण की काउंसलिंग में आपका पंजीयन हो चुका है। अगर आप नहीं कराए रहोगे तो एक स्पेशल पेज खुलेगा जिसमें ये लिखा रहेगा कि आपको कब जाना है काउंसलिंग के लिए, कन्वर्जन काउंसलिंग के लिए, और आपको एक डिक्लेरेशन देना पड़ेगा कि मैं, मैं इस काउंसलिंग में भाग ले चुका हूँ, लेना चाहता हूँ करके, और उसके बाद आप सबमिट कर दोगे और जो प्रिंट मिलेगा उसको अपने पास रख लेना है।
ये देखो इस टाइप का प्रिंट आएगा, इसमें लिखा रहेगा कि आपको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स लेके आपको वहाँ जाना है। यहाँ एक चीज़ देखना, यहाँ डेट अपडेट नहीं किए हैं, ये जो डेट दिखा रहा है ये अगस्त दिखाया है, ये जबकि सितंबर होना चाहिए। और कौन कौन सा आपको डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है तो यहाँ दिया रहेगा, कब जाना है वो ये यहाँ दिया रहेगा, और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है वो यहाँ दिया रहेगा। इस तरह से है और इसको अपने पास प्रिंट करके रख लेना है। और इस तरह से आपका कन्वर्जन काउंसलिंग या जो मॉपअप राउंड का काउंसलिंग है वो कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपको कन्वर्जन काउंसलिंग में चले जाना है। एक बात ध्यान रखना है कन्वर्जन काउंसलिंग में कि जिस दिन आपको बुलाया गया है उस दिन आपको बहुत जल्दी पहुंच जाना है। वहां ये वेट नहीं किया जाता कि कि फर्स्ट रैंक वाले आएंगे या कम रैंक वाले पहले आएंगे तो उनको देंगे। वहां जो पहले जाता है उनको वहां थोड़ा प्रायोरिटी दिया जाता है। तो इसलिए थोड़ा ध्यान रखना इस बात का। और भी कुछ दिक्कत होता है तो बताइएगा मुझे।